हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों वेलकम टू टुडेज वीडियो। क्या बात करने वाले हैं सर हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में ए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं कि CA Final Nov'24 को लेकर के आपकी एग्जैक्टली स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। सर आपका जो SPOM का सेट ए सेट बी भी आपको लिखना पड़ेगा और उसके अलावा बहुत सारी चीजें मेस्ड अप है, उसको कैसे सुलझाना है, ये वीडियो आपको बहुत कॉम्प्रिहेंसिव सोल्यूशन देगा। तो प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनते जाइएगा और अंत तक सुनिएगा। जो भी ऐसा हो सकता है कि 10 में से 8 बातें आपको पता है, पर 2 बातें जो आपको नहीं पता है वो जानने के लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा और आपको चीजें समझनी पड़ेगी। बहुत सारी डिटेल्स बताऊँगा। सबसे पहले सर मेरी बात समझते जाना एकदम ध्यान से, कैसे करें हम। सबसे पहला सवाल ये आता है, बहुत सारे बच्चे टेलीग्राम पे मैसेज कर रहे हैं, सर बोथ कि सिंगल, आपके हिसाब से हम लोगों को क्या करना चाहिए, बोथ ग्रुप देना चाहिए कि Single Group देना चाहिए? राजा मैं अगर आपकी जगह होता और मैं अगर किसी को अपना फ्रेंडली एडवाइस भी देता तो मैं यही कहता कि बोथ ग्रुप देना सेंस बनेगा। आज as on we are sitting in the end of May, towards the end of May, और अपन जून में एंटर कर रहे हैं, अगर आप जून मिड तक भी पहुंचो ना तो मैं आपसे ये कहूँगा कि आप लोगों ने बोथ ग्रुप देना चाहिए। पर एक बहुत बेसिक क्राइटेरिया मैं आपके सामने रखूँगा, अगर आपके 5 सब्जेक्ट्स में से अगर आपके 2 सब्जेक्ट की क्लासेस अच्छे से खत्म हो गए हैं तो आप बोथ ग्रुप का प्लानिंग अभी भी कर सकते हो, सेट ए सेट बी मिला के, ठीक है। कैसे, ये सब मैं आपको धीरे-धीरे करके बताऊँगा, मेरी बात ध्यान से सुनना। This is going to be a worthy investment, this video is going to be a worthy investment and a changer for you. Please listen to me very carefully. Sir सबसे पहला सवाल ये आता है, बोथ ग्रुप करूँगा कि Single Group करूँगा? प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना। मैंने क्या कहा, बोथ। पर अगर आपको ये लगता है कि आपका ऑफिस कमिटमेंट इतना ज्यादा डिफिकल्ट है कि आपको 2 महीने पहले या एग्जाम के 3 महीने पहले तक लीव्स नहीं मिलेगी, तो आप स-, तो बोथ ग्रुप नहीं कर सकते। पर अगर आपको 1 जून से छुट्टी मिलने की कोई भी उम्मीद है और नहीं तो 15 जून से छुट्टी मिलने की कोई भी उम्मीद है, the only answer is you go for both group. I tell you why, listen to me very carefully, ठीक है। सर हमारे ऊपर सेट ए सेट बी का भी बर्डन है, कहाँ से मैनेज होगा? इतना बड़ा बर्डन नहीं है राजा, मैं आपको बताता हूँ, please listen to me very carefully. मेरा जब एग्जाम नवंबर में था तो मेरे एग्जाम के, मैं आपको बताता हूँ जून के, जून फर्स्ट की बात, जून फर्स्ट में मेरा सिचुएशन इतना खराब था कि आप समझो मेरा ऑडिट पूरा पढ़ना बाकी था, मेरा एफ, एफ आर की क्लासेस में एक 15-20% बचे होंगे समझ लो, जो कुछ चीजें मुझसे छूट गई थी। समझो एसएफएम मेरा सिलेबस हो चुका था, पर मेरे को 2 महीने बाद, 1.5 महीने बाद रियलाइज हुआ कि मैंने जितनी चीजें एसएफएम में पढ़ी है आधे से ज्यादा गलत है। So I will have to redo the whole effort which in itself was even more difficult. तो एसएफएम की भी प्रॉब्लम थी। तुम समझो कॉस्टिंग मैंने किया था ओल्ड सिलेबस में और मेरे को न्यू सिलेबस के कॉस्टिंग में ट्रांजिशन करना था, which in itself was a challenge. उसके अलावा से टीटी मेरा एक बहुत अच्छे से हो रखा था और आईडीटी मेरी पूरी क्लासेस बची हुई थी राजा। इसके ये तो चलो ठीक है मैनेज कर लेगा कोई भी, पर इसके साथ एक और चीज मेरी चीजें बची हुई थी, वो था 15 दिन का आईटीटी का कोर्स, जो आप लोगों का आईटीटी मैंडेटरी होता है। उसी समय उन्होंने नया नया अनाउंस किया था कि आईटीटी मैंडेटरी, और उन्होंने अपने डेलॉइट वाले ने ये कहा था कि या तो तू आईटीटी का लीव ले ले और एग्जाम लीव थोड़ा लेट से ले लेना या एक ही साथ ले लेना। तो मैं सोचा एक ही साथ लीव ले लूंगा। तो तुम मेरे पॉइंट समझो कि ये जो चीजें हैं ना, ये एक बहुत कॉमन चीज है। चलो इतना नहीं, शायद इसका पचास परसेंट किसी का भी पेंडिंग हो, पर पचास परसेंट भी आपका शायद पेंडिंग नहीं होगा। और फिर भी अगर आप एक ग्रुप का सोच रहे हैं, राइट, फिर भी अगर आप एक सेकेंड जी, तो सिंपल अपन ये रखेंगे कि आप बोथ ग्रुप की प्लानिंग करो। देखो बॉस, मैं आपको एक लाइन में सोल्यूशन देता हूं। नवंबर में पेपर है, आप लोग पूरी जी जान लगा दोगे कि सितंबर तक, सितंबर के मिड तक आप क्या करोगे, आप बोथ ग्रुप की प्लानिंग करोगे और फिफ्टीन सितंबर को आप अपने से सवाल पूछोगे कि क्या मैं बोथ ग्रुप लिख करके पास हो सकता हूं। अगर आपका जवाब आया हाँ, तो आप लोगों ने जा करके आगे बोथ ग्रुप लिखना चाहिए। और अगर दिल से जवाब आ गया नहीं भैया तूने इतनी मेहनत नहीं करी है, तो स्विच कर जाओ एक ग्रुप में। पर तब अगर आप अचानक से सोचोगे शिट यार बोथ ग्रुप कर लेता, तो आपके पास प्रिपरेशन का टाइम नहीं रहेगा। But this is subject to two facts. पहला, आपके कम से कम दो सब्जेक्ट्स तो भी पूरे खत्म हो गए होने चाहिए, और दूसरा, आपको अपने आर्टिकलशिप से छुट्टी साम दाम दंड भेद लगा के कुछ भी करके मिल जानी चाहिए फर्स्ट ऑफ जून या टेंथ ऑफ फिफ्टींथ ऑफ जून तक, तब जाके आपका काम बनेगा। अब राजा, having said that, let's come to the more important topic. Sir, now that we have decided to give both group, how do we successfully manage it? अच्छा, by the way, before I miss this point, both group देना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि राजा जो पेपर नंबर सिक्स है ना, वो पेपर नंबर सिक्स में एफ आर, ए एफ एम और आपके ऑडिट का कवरेज बहुत सिग्निफिकेंट है। ये मिला करके नहीं नहीं भी तो आप फोर्टी से फोर्टी टू मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो पेपर सिक्स में एक ऐसा पेपर है जो आधा वेटेज ग्रुप वन का रखता है, तो आपको समझना पड़ेगा कि you will have to manage things very smartly. Both group is going to make paper six easy for you. तो टेक्निकली आप समझो पेपर पांच है, अब आपको कंपेयर ये करना है तीन सब्जेक्ट दूं कि पांच सब्जेक्ट दूं, तो आपको लॉजिकल आंसर ये मिलेगा कि मैंने पांच सब्जेक्ट देना चाहिए, बहुत बिल्कुल जरूर देना चाहिए, आपके पास एडिक्वेट अमाउंट ऑफ टाइम है। अब सर, अब हमने डिसाइड कर लिया बोथ ग्रुप देना है, अब आगे बताओ प्लानिंग कैसी करनी चाहिए हम लोगों को, किस तरह से, क्योंकि सर मेरे को समझ नहीं आ रहा है, सब कुछ बिखरा हुआ है, साथ में सेट ए आ गया, सेट बी आ गया, इतनी अनसर्टेनिटी है, कुछ भी नहीं। ढूंढो तो सारे सवाल का जवाब है और सारी सर्टेनिटी है, बस बहको मत, आप सिंपल सॉर्टेड माइंड के साथ चलो और आपको सारे जवाब मिलेंगे। सबसे पहला सर ये देखो, सर ये आप लोगों का पेपर का आप लोगों को एक प्लानर बनाना है। क्या सर, मैं सेट ए और सेट बी का मुझे पेपर लिखना है, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेट ए लिखना है, सेट बी लिखना है, नहीं लिखना है वो आप देख लो, पर मेजोरिटी बच्चों को सेट ए और सेट बी जो है वो लिखना मैंडेटरी है आपके अटेम्प्ट के पहले। अब राजा ये दोनों जो है इसमें प्रॉब्लम क्या है, छोटी सी चीज ये है कि ये लोग पूछते बोलते हैं कि एक्सपर्ट लेवल का क्या लगेगा आपको, नॉलेज लगेगा सेट ए और सेट बी में, और सेट ए और सेट बी का इन्होंने इंक्लूड कर रखा है पेपर नंबर सिक्स में भी, और यहां पे हमारा कॉस्टिंग और law मिला करके करीबन बीस मार्क्स का वेटेज रखा था इस बार के पेपर सिक्स में। तो आप लोगों को समझना पड़ेगा कि ये जो paper set A set B है ये है तो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक, क्योंकि जितनी मेहनत मांग रहा है उतना रिटर्न्स भी नहीं देके जा रहा है, क्या करे क्या नहीं करे। मैं आपको बहुत सिंपल सी चीज बताता हूं, थोड़ी सी अनसर्टेनिटी है। पच्चीस तारीख या छब्बीस तारीख से पेपर शुरू हो रहा है, तुम लोग शांत हो जाओ, तुमको पच्चीस छब्बीस को पेपर नहीं लिखना है। Let some people go who have single group और who have their exam in two thousand twenty five, let them let them come out, give the feedback. क्या पता पेपर रिलेटिवली इजी आ रहा है, मैनेजेबल आ रहा है, क्या पता कुछ पीडीएफ्स आ जाए, कुछ हो जाए, आप रिलेटिवली थोड़ा गैप दे करके मैनेज कर सकते हो।
अब सर उसकी तैयारी कैसे करना है उस पर मैं थोड़ी देर में आता हूं, पर आप लोगों को एक अभी रिवर्स कैलकुलेशन करना पड़ेगा। सर आपको समझता है LHS is equal to RHS, left hand side is equal to RHS. ये सिंपल सा मैथ्स लगाना है आपको अगले पांच महीने के प्लानिंग में। एलएचएस में आप ये डालो टाइम रिक्वायर्ड, टाइम रिक्वायर्ड आपको कितना समय लगेगा इन नंबर ऑफ आवर्स, किस चीज के लिए सर? देखो राजा, आपके सारे सब्जेक्ट को इस तरीके से जॉट डाउन करो और आप ये बताओ कौन से सब्जेक्ट की क्लास पेंडिंग है, कौन से सब्जेक्ट की फर्स्ट रीडिंग पेंडिंग है, कौन से सब्जेक्ट की फर्स्ट रिवीजन और सेकंड रिवीजन पेंडिंग है। अब आपने किस तरीके से बनाया, आपने बनाया कि class, first read, second read, second, uh, first revision और सेकंड रिवीजन। ये आपकी पूरी पूरी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, इससे ज्यादा आपको नहीं लगना चाहिए। अब राजा मान लो आपके अगर बहुत सारे ज्यादा क्लासेस पेंडिंग है तो आप लोगों ने क्लास के साथ ही फर्स्ट रिवीजन करना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप मान लो डायरेक्ट टैक्स के आप लेक्चर्स देख रहे हो, तो डायरेक्ट टैक्स के लेक्चर्स के साथ साथ ही अगर आप क्लासेस कर लो, आप अगर रीड कर लोगे ना तो रिलेटिवली आपको कम टाइम लगेगा। फॉर एग्जाम्पल आज अगर मैं सौ घंटे की क्लास खत्म करूं और उसके बाद मैं लेकर के एकदम पूरा रिवीजन करने बैठूं तो मेरे को अस्सी घंटे लगेंगे, और मैं क्लास के साथ साथ ही रिवीजन करते, करते चलूं ना तो मेरे को एक सौ पचास घंटे लगेंगे। That is somewhere where you are going to save time. So choose your classes very wisely. आप रिलेटिवली कम घंटे का क्लासेस ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता सर। अल्टीमेटली मैं आपको बताऊं क्या, as a student if I come and tell you, classes give you the direction, the material, the knowledge and a basic hold. जितना ज्यादा खुद से पढ़ोगे ना क्लासेस के बाद, उतना ज्यादा आप सीखोगे। मैं क्लासेस देता हूं, क्लासेस जरूरी है, एब्सोल्युटली जरूरी है, पर एक डायरेक्शन के लिए। मतलब मान लो एक, एक टॉपिक है जिसमें अगर इतना डेप्थ में गए या इतना डेप्थ में गए, कोई फर्क नहीं होना है, एग्जाम के पहले याद आना है इतना। अगर ढंग से पढ़े हो तो आपको इतना याद आ जाएगा, पर अगर नहीं पढ़े हो, ढंग से सेल्फ स्टडी नहीं करे हो, तो क्लासेस के दम पे पास नहीं हो पाओगे। तो अब ये समझो, हैविंग सेड that, आपने ये डिसाइड कर लिया कि मैं, मैंने एलएचएस क्या हो गया, मेरा एलएचएस हो गया मेरा नंबर ऑफ आवर्स, कि मैं कितने घंटे दे सकता हूं। उसके बाद आपको समझना पड़ेगा कितने घंटे आपके पास हैं। कि राजा मेरे को अगर पूरा प्लानर बना के लगा एफआर में, मेरे को मान लो class first reading, first revision, second revision, ये मिला करके मान लो मेरे को तीन सौ पचास घंटे लगे, मान लो इसके एक आवर्स लगे, मान लो इसके एक आवर्स लगे। जैसे कि मैंने डीटी का लिखा, डीटी का क्लासेस और फर्स्ट रीड मिला करके एक सौ पचास से एक सौ साठ, सेकंड रीड आपका नाइंटी आवर्स, तीसरा रीड आपका सिक्सटी आवर्स, तो ये मिला करके आप देखोगे तो रफली थ्री हंड्रेड आवर्स होता है, और एक बफर ले लो टेन परसेंट का तो थ्री थर्टी आवर्स होते हैं। तो इतना तो आपको क्लास में टाइम लगना ही लगना है। ये डायरेक्ट टैक्स के लिए हो गया। अगर आपने डायरेक्ट टैक्स अभी तक नहीं किया, पर अगर मान लो आपने अभी एक बार क्लासेस कर लिया, आपको फर्स्ट रीड रिवीजन और सेकंड रिवीजन करना है, तो ये वन फिफ्टी आवर्स की जगह समझ लो ये भी हंड्रेड आवर्स लगेंगे आपके, क्योंकि यार पढ़ना तो अल्टीमेटली उतना ही पड़ेगा, और उसके बाद आपके नाइंटी आवर्स और उसके सिक्सटी आवर्स। तो एक रफली मतलब राजा अपने हिसाब से प्लानिंग बनाओ। अब आपको मैं एक बात बताऊं, planning has to be very judicious, हट जुडिशियस मतलब क्या सर, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना प्लीज। सर आप लोग बच्चे लोग क्या करते हैं, मैंने देखा है एफआर का प्लानर करते हैं, एफआर कितनी देर पढ़ूंगा, तो कहते हैं एफआर जो है ना मैं पढ़ लूंगा, हम्म, दस दिन।
अरे भाई दस दिन कहाँ से आया? ऐसे नहीं निकालते सर। मैं आपको बताता हूँ what is exact planning. जब मैंने अपने एफआर का रिवीजन प्लान किया था, फर्स्ट स्टडी प्लान किया था, तो मैंने कैसे प्लान किया था सुनो। मैं जब उस समय सैटेलाइट क्लासेस थी, मैं क्लासेस जाकर के देखता था, तीन घंटे की क्लास जब होती थी और मान लो कभी मैंने वो क्लास मिस कर दी, तो सर के नोट्स और सर के ऊपर ऊपर से खुद से पढ़ के मेरे से वो एक घंटे में हो जाता था। अब मेरे को रियलाइज हुआ तीन घंटे की क्लास मुझसे एक घंटे में हो रही है, मतलब क्या, ये तो तब जब मैंने क्लास मिस किया, जब मैंने पहली बार पढ़ा। तो अब जब मैं रिवीजन करूँगा तो वो चैप्टर्स भी मान लो यही रेशियो अगर मैं मानूं तो तीन घंटे की क्लास अभी भी मेरी एक घंटे में हो जाएगी। तो मैंने सर के लेक्चर्स निकाले और मैंने देखा मान लो अगर 350 आवर्स के, 360 आवर्स के हैं मान लो, तो मेरे को समझ आया मेरे को इसके पीछे 120 घंटे लगने हैं। कैसे? अब मेरा टारगेट बना, फॉर एग्जाम्पल कंसोलिडेशन है और कंसोलिडेशन फॉर एग्जाम्पल सर ने अगर पंद्रह लेक्चर्स में करवाए फॉर एग्जाम्पल, तो वो पंद्रह लेक्चर, एक लेक्चर मेरे को एक घंटा लगेगा, तो मेरे को पंद्रह घंटे लगेंगे कंसोलिडेशन करने के लिए। Isn't it a fair balance? Yes sir. Sir कभी कम ज्यादा हो जाएगा, बट एटलीस्ट मैंने मेरी प्लानिंग का बेसिस तो बहुत सही पकड़ा। अब जब मेरे को पता है कंसोलिडेशन पंद्रह घंटे का टास्क है और मेरे को पता है दिन में अगर मैं दस घंटे पढ़ता हूं तो दो दिन में कितना बीस घंटे पढ़ूँगा। अब मेरे को पता है कि मेरा टारगेट क्या है, आज मेरे को कंसोलिडेशन, अगले दिन मेरे को हाफ डे कंसोलिडेशन, और यहाँ पे कुछ छोटे छोटे इन डेज उठाने पड़ेंगे, वो इन डेज जो मेरे को पांच घंटे की एफिशिएंसी निकाल के दे। जब मैंने ये किया तो मेरे टारगेट्स भी मीट होंगे, मेरा प्लान भी सक्सेसफुल होगा और मैंने बहुत स्मार्ट वर्क के साथ पढ़ाई करी। इस तरह की प्लानिंग होती है। You believe it और not, planning paper में आधे घंटे में नहीं होने वाला। If you are exactly suppose to plan, you are going to spend seven to eight hours in your planning alone, बहुत डिटेल में। फिर आप उसको क्या करोगे, एक एक शीट में लिखोगे कि एक घंटा मेरे को इसके लिए लगेगा, मेरा डे वन में मैं ये ये करूँगा, डे टू में ये ये करूँगा। फिर आप देखना आपका दस परसेंट से ज्यादा वेरिएशन नहीं आएगा राजा, दस परसेंट से ज्यादा वेरिएशन नहीं आएगा। जब आप थियरी पढ़ते हो, जैसे आप ऑडिट पढ़ रहे हो, तो ऑडिट को नंबर ऑफ पेजेस पे मेजर करो कि मेरे को एक पेज खत्म करने के लिए ऑन एंड एवरेज बारह से पंद्रह मिनट लग रहा है फॉर एग्जाम्पल। तो आप नंबर ऑफ पेजेस पे एक चैप्टर का नंबर ऑफ आवर्स एक एवरेज प्लान कर सकते हो और छोटे और एक स्मॉलर लेवल पे मैनेज भी कर सकते हो। कैसे? अगर आपने एक दस पेज का चैप्टर था, आपने उसको सोचा कि मैं उसको दो सौ मिनट में खत्म कर दूँगा, मतलब एक, एक पेज का बीस मिनट। अगर एक पेज का बीस मिनट लेने वाले हो तो आप हर एक पेज पे अपना प्रोग्रेस ट्रैक कर सकते हो कि कहीं पे अगर पच्चीस हो गया तो आपको पता है स्लो चल रहे हो। You don't have to wait for the end of the two hundred minutes to realise that you are going slow. And that way if you keep matching your days, मतलब आपको पता है दस घंटे की प्रोडक्टिविटी निकालनी है, कभी वो सात घंटे में भी हो जाएगी, कभी वो चौदह घंटे भी लगेंगे, उतनी फ्लेक्सिबिलिटी आपको रखनी पड़ेगी। तब जाके आपका शेड्यूल जो है एक रीजनेबल टाइम में खत्म होगा और मैंने जैसा कहा दस परसेंट से ज्यादा वेरिएशन आपको नहीं दिखेगा। तो राजा ये इन डेप्थ आप क्या निकालोगे, अपना एलएचएस निकालोगे। आप अपना एलएचएस निकाल करके ये निकालोगे कि मेरे को कितना समय चाहिए मेरा बचा हुआ कोर्स खत्म करने के लिए। उसमें सर आप लोगों ने प्रैक्टिकली सेट ए का क्या करना है, सेट बी क्या, क्या, क्या करना है, मैं थोड़ी देर आगे बताऊँगा, पर अभी के लिए आपने समझा कि आपको किस तरीके से कवर करना है। अब सर एक ना बेसिक प्लानिंग करो, राजा दो रिवीजन लगेगा और एक फुल रीड लगेगा, दो रिवीजन और एक फुल रीड, बोथ Group. देखो राजा, आप जितने समय में छह सब्जेक्ट करने वाले हो ना, पहले लोग उतने ही समय में आठ सब्जेक्ट करते थे। वो law पूरा पूरा और कॉस्टिंग पूरा पूरा करते थे। तो the case is not different here, it is absolutely the same. The better part is that law and costing is not going to be a burden, क्योंकि 100 मार्क्स का पूरा पूरा डिस्क्रिप्टिव नहीं आने वाला। तो आप समझो you are in the same boat as any other student is, you just have to be positive, you have to talk positive and you have to act positive. अब राजा मेरी बात सुनो, यहाँ पे आप किस तरीके से रिवाइज प्लानर बनाओगे। अगर आपने अज्यूम किया कि आपका एग्जाम जो है फर्स्ट नवंबर से, आप समझ के चलो कि मेरे को लास्ट ट्वेंटी डेज, दिन का अगर मैं दस घंटा दूँगा तो मेरे को लास्ट रिवीजन करने में पाँच सब्जेक्ट के रिवीजन करने में जाएँगे और एक एक रिवीजन को चार दिन लगेंगे। सर आप चार दिन से ज्यादा नहीं दे सकते। क्यों सर? टाइम है मेरे पास। बेटा चार दिन में अगर आप ऑडिट रिवाइज करोगे तब जाके आप डेढ़ दो दिन में उसको ऑडिट को एग्जाम के पहले रिवाइज कर पाओगे ना। आज अगर आप छह दिन सात दिन लगा के ऑडिट रिवाइज करोगे लास्ट रिवीजन, तो आप फिर एग्जाम के पहले दिन जादू थोड़ी हो जाएगा। तो you will have to bring down the syllabus so to so so much that you are able to revise in one and half day. तो राजा यहाँ पे एक बात समझना कि आप लोगों ने क्या करना पड़ेगा, इसको चार दिन आपके लगे एक सब्जेक्ट के, तो बीस दिन आपके लास्ट के लग गए, तीन दिन मैंने उसके पहले दे रखा है आपके आईबीएस के लिए। आपको मैं बता दूँ आईबीएस का बेस्ड ऑन may'24 का experience, you don't have to pressurise yourself with IBS anymore. आप बाकी सब्जेक्ट्स अच्छे से संभाल लो, आईबीएस संभल जाएगा। आपको तीन दिन मैंने आईबीएस के इसलिए दिए क्योंकि आईबीएस के आप समझ के चलो तीस केस स्टडीज आपको सॉल्व करने हैं। एक केस स्टडी समझ के चलो आपको दस घंटे, एक घंटा भी लग जाए पूरा पूरा, अगर ढंग से भी सॉल्व किया, वैसे तो तीस मिनट में हो जाएगा, पर मान के चलो एक घंटे में भी किया तो भी आपका तीन दिन में आराम से केस स्टडी सॉल्व करके हो जाएगा। उससे ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। फालतू का इधर उधर भटको मत भैया। आईसीएआई इस अटेम्प्ट में रिपीटेड क्वेश्चन दे दिया है, it is वे, मैं गलत हो सकता हूँ बट बहुत हाई चांसेस है अगले अटेम्प्ट में फ्रेश क्वेश्चंस दिखेंगे, वरना पेपर सिक्स का पूरा पर्पस वेस्ट हो जाएगा अगर केस स्टडीज से उठ करके आ गया। और बच्चों का एक ही फीडबैक था कि सर अगर बोथ Group दे रहे हैं तो पेपर सिक्स इजी था, बोथ Group नहीं दे रहे तो पेपर सिक्स डिफिकल्ट था। अगर आप सिर्फ सेकंड Group जाके लिख रहे हो तो आप लोगों ने F R S F, F R A F M audit cost और अपना D T I D T संभाल लो। जब आप सेट ए और सेट बी पढ़ रहे हो ना तो थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड रख लेना कि जो पढ़ रहे हो उसको ढंग से सुन लो। तो ढंग से सुनोगे तो आप लोगों को क्या हो जाएगा, आप लोगों का काम कर सकता है। अब राजा बस इतना ओवरव्यू भी पता है ना, हाँ वाइंडिंग अप के चैप्टर का है, हाँ लिक्विडेटर का चैप्टर का है, तो खोज लेंगे भाई। इतना सब याद तो नहीं कर सकते, खोज लेंगे और कुछ नहीं कर सकते। SPOM के लिए बस याद रख लेंगे, बाकी अपन क्या करेंगे, खोज लेंगे। तो राजा ये क्या हो गया, ये आप लोगों की बात हो गई अबाउट your last revision. उसके पहले वाला रिवीजन के लिए सर आप चालीस दिन दोगे, एग्जैक्टली डबल, आठ दिन एक सब्जेक्ट के लिए लगेंगे, मतलब अच्छा खासा टाइम है आपके पास। और यहाँ पे जब आप रिवीजन करोगे तो यहाँ पे आप मॉक टेस्ट पेपर्स भी सॉल्व करोगे, यहाँ पे आप आरटीपीस भी सॉल्व करोगे, और इसके बाद आप एक मॉक टेस्ट पेपर भी प्लान करोगे, खुद मॉक टेस्ट लिखना भी प्लान करोगे, ये सब इसमें इंक्लूडेड होगा। और उसके पहले सर अभी वाला जो अगला महीना है, दो महीना, उसमें आपको क्या करना है, आपके क्लासेस करने हैं और फर्स्ट रीड करना है। सर फर्स्ट रीड बहुत प्यारा होना चाहिए। एक बहुत सिंपल सा बैलेंस समझो सर, क्वालिटी और टाइम के बीच में हमको समझ नहीं आता कि किस पे ज्यादा फोकस करें। जब आप फर्स्ट रीड करोगे ना राजा, hundred percent focus should be on your quality, time should not matter to you, otherwise you are not giving hundred percent for the paper.
जब आप फर्स्ट रिवीजन करोगे तो तब भी आपका फोकस समझ लो 70% क्वालिटी पे रहेगा, 30% टाइम पे रहेगा। और जब आप सेकंड रिवीजन करोगे तब जाके फाइनली कहीं ना कहीं 50 से 60% फोकस आपका टाइम पे आएगा, क्योंकि आप टाइम का भी खेल है। कॉन्सेप्ट जितने समझने थे समझ लिए। लोग उल्टा करते हैं, लोग ना पीएचडी करने लग जाते हैं जब सेकंड रिवीजन पे आते हैं। नहीं भाई, जो आता है पढ़ लो, जो नहीं आता है याद कर लो। सेकंड रिवीजन, फर्स्ट रिवीजन में जब आप फर्स्ट टाइम रीड कर रहे हो, find question answer to all your questions, it is very important, quality will be very important. जब आप पहली बार उस चीज को पढ़ के खत्म कर रहे हैं, उड़ाना मत कुछ भी, उड़ाना मत बेटा, पेपर कहाँ से आ जाएगा तुमको समझ भी नहीं आएगा, भनक भी नहीं पड़ेगी, ठीक है। हैविंग सेड that राजा, ये समझो कि आप लोगों का एग्जाम डेट मैंने मान लिया एवरेज स्टडी आपका दस आठ घंटे में नहीं होगा, अपने को दस घंटे लगाने पड़ेंगे, प्रोवाइडेड अगर दस घंटे लगाओगे तो आराम आराम से आगे बढ़ सकते हो, आठ घंटे लगाओगे तो प्रेशर में आ जाओगे, आठ घंटे लगाओगे तो आपको स्पीड बढ़ानी पड़ेगी अपनी। और सर एक पंद्रह दिन का ना बफर लेके चलो, किस चीज के लिए सर? तीन दिन आपके हेल्थ रीजंस के लिए, दो दिन आप छुट्टी लोगे कहीं ना कहीं, और दस दिन सर आपके प्लानिंग में कहाँ गड़बड़ होगा आपको पता भी नहीं चलेगा, तो दस दिन उसका बफर लेके चलो कि कुछ भी तिगड़म हो गया भाई, अलग से अमेंडमेंट्स आ गए जो पढ़ना पड़ गया, कुछ भी हो गया, दस दिन उसका बफर लेके चलोगे, उसको अपने टाइम में कैलकुलेट ही मत करो। तो अगर वो दस दिन बफर का काउंट करोगे ना राजा, आज you are sitting at the peak of your timing, you have to get started. आपके पास बहुत ज्यादा टाइम अब इसके अलावा बचा नहीं है, जितना देर करते जाओगे उतनी चीजें हाथ से छूटती जाएगी। आज सब समेट सकते हो, आज आप सब समेट सकते हो, जितना आगे बढ़ते जाओगे और नहीं संभालोगे चीजें हाथ से छूट जाएगी। अब तक जितनी भी गलतियाँ की ना उसका वैल्यू है जीरो। अब अगर अपने पे आ गए तो सब संभाल लोगे, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनते जाना सर, अभी मेरा बोलना बचा है। सबसे पहला सर, अगर आपके कुछ क्लासेस पेंडिंग है तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, सोचते हैं सर पहले क्लासेस खत्म कर दूँ, बाद में आराम से मैं क्या करूँगा, पढ़ लूँगा खुद का। बिल्कुल भी ये गलती मत करना सर। आप ना एक दिन में अचानक से बारह घंटे की एफिशिएंसी नहीं छू सकते, पर आप दिन में बारह घंटे की क्लासेस देख सकते हो, क्योंकि क्लासेस देखना बहुत आसान है। तुम लोग ऐसा करके बैठोगे और मस्त टीचर को चला करके बोले हाँ तू बोल भाई, तो क्लासेस देखना रिलेटिवली आसान है। तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए इन द फर्स्ट मंथ, मतलब जून के महीने में आप कोशिश करोगे कि आठ घंटे के आपके क्लासेस चल रहे हैं, उसके साथ साथ चार घंटे की आपकी पढ़ाई चल रही है सेल्फ। पर धीरे धीरे ये ग्राफ आपका चार घंटे का इंक्रीज होता जाएगा और ये इंक्रीज हो जाएगा, और एक टाइम आएगा जब आप चार घंटे सिर्फ क्लासेस कर रहे हो और आठ घंटे आप खुद से पढ़ रहे हो। ये सर जो ये ग्राफ है, मेरे को ध्यान नहीं था कि स्क्रीन मूवमेंट रुक गया है। ये जो ग्राफ है ना, ये ग्राफ आपको संभाल करके चलना पड़ेगा कि जो आपके आठ घंटे की क्लासेस है इसको धीरे धीरे आप कम कर रहे हो और चार घंटे का जो आपका सेल्फ स्टडी है इसको आप बढ़ा रहे हो। तब जाके एक समय आएगा जब आप चार घंटे क्या कर रहे हो, सिर्फ क्लास कर रहे हो, और छह घंटे आठ घंटे क्या हो रही है आपकी सेल्फ स्टडी हो रही है। अचानक से सोचोगे ना कि फर्स्ट जून को बैठूँगा, प्लान बना के बारह घंटे पढ़ने लग जाऊँगा, जादूगर तो है ही नहीं हम, इंसान है, हमारे लिमिटेशंस होते हैं, हमारा इमोशनल इंपॉर्टेंस होता है, उनको थोड़ा सा इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा इनिशियली। तो अपने आप को समझ करके प्लान करो ताकि आप जो है प्लानिंग अपनी अच्छी कर सको और रेलेवेंट कर सको। तो ये क्या हो गया राजा, ये हो गया आप लोगों का बेसिक पॉइंटर्स, ये हो गया यहाँ पे खत्म। उसके अलावा राजा एमटीपी और आरटीपी की बात करूँ।
हाँ जी, अगर एमटीपी और आरटीपी की बात करूँ तो मेरी बात ध्यान से सुनना, एमटीपीस आरटीपीस करने और आपको एक मॉक टेस्ट देना है, उसके लिए आठ फुल डेज लगेंगे, हर छह, छह से सात फुल डेज लगेंगे, ये मान के चलो, क्योंकि आरटीपी एमटीपीस इतने छोटे होते हैं नहीं कि एक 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 घंटे में खत्म कर लूँ। एक एक एमटीपी आरटीपी लेके बैठो ना, एक सब्जेक्ट का पूरा आधा दिन जाता है और उसका मॉक लिखो तो पूरा एक दिन जाता है उसका, तो आप समझ करके चलो वो हमको समय लगेगा, वो हम निपटा नहीं सकते। उसके अलावा सर अगर आप देखोगे सेट ए और सेट बी का, इसका क्या करें सर आप बता दो। देखो राजा, मैं आपको बहुत सिंपल सा बात बताता हूँ, आप बोथ ग्रुप वाले हो या Single Group वाले हो, आपको डिपेंड करता है। सबसे पहले मैं बताऊँगा बोथ ग्रुप वालों का, ठीक है। अगर आप एक बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट हो तो आपके पास पूरा फुल फ्लेजेड क्लासेस करने का टाइम एज सच है नहीं। आप लोगों का पहला प्रेफरेंस, पहला और ओनली प्रेफरेंस होना चाहिए कि मैं आईसीआई का तीस घंटा देखूँगा यार, जैसा भी देखूँगा, जो भी देखूँगा मैं, क्योंकि चला के तो रखना पड़ेगा। मैं कोशिश करूँगा झेपता ही गया मेरे को पाँच घंटे में, मैं शुरू के पाँच घंटे में समझ जाऊँगा कि एक बेसिक नॉलेज दे रहे हैं क्या, नहीं तो वो लोग बोल रहे हैं मैं खुद से सेल्फ स्टडी करने की कोशिश करूँगा। वो हो जाए तो उसके साथ साथ मेरी बुक मंगवा लेना, बुक और उनका क्लासेस जितना जमता है जमा लेना और आगे बढ़ जाना। अगर वो हो गया तो बेस्ट है, आपका टाइम अल्टीमेट लेवल पे सेव हो गया। पर अगर वो नहीं हो पाया, आप जितना समय उसको नहीं करने में एंगेज हो रहे हो ना, कुछ शॉर्टकट निकाल लूँ क्या, कुछ कर लूँ क्या, उतने में तो देख के खत्म हो जाता भाई। पर फिर भी मान लो देखा, फिर भी जेन्युइनली कोशिश किया, फिर भी नहीं झेपा, नहीं समझ में आया, तो मैं आपको दूसरा ऑल्टरनेट बताता हूँ। दूसरा बेस्ट रास्ता ये है, यूट्यूब पे मेरे रिविजन वीडियोस है, यूट्यूब पे मेरे रिविजन, हर चैप्टर का रिवीजन वीडियोस है, आप आराम से एक एक चैप्टर खोल करके, आपको शायद एक बार मेरे चैनल पे आप सर्च करोगे तो आपको नहीं दिखेगा, लेकिन आप ऊपर नाम डालना चैप्टर का और मेरा नाम लिखना, आपको वो रिवीजन वीडियोस रेलेवेंट मिल जाएँगे। सर एक साल पहले का हो, डेढ़ साल पहले का हो, सारा रेलेवेंट आप उसको एकदम आराम से देख सकते हो। कुछ कम ज्यादा हो सकता है, जैसे सेबी का वीडियो नहीं है, सेबी का वीडियो हाल फिलहाल में आने भी नहीं वाला, पर उसको छोड़ के बाकी तो देखो। आज सेबी का टेंशन लोगे क्या, पहले अपन अपॉइंट डायरेक्टर्स पूरा खत्म करें, वाइंडिंग अप खत्म करें, प्रिवेंशन, बाकी छोटे छोटे चैप्टर्स खत्म करें, एफसीआरए, आईबीसी, फेमा कम है क्या? और फेमा का सिलेबस इतना ज्यादा है और तुम लोग फेमा छोड़ करके जा सकते हो। तुम लोग प्लीज फेमा छोड़ करके जा सकते हो। आपको अपने सेट ए SPOM के लिए फेमा को दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि राजा सिलेबस इतना ह्यूज है। वो पेपर जब पेपर फोर में भी आता था ना, तो वो आता था छह नंबर का, पर बच्चा उसको नहीं उतने लेवल पे कर सकते, पर बहुत टाइम मांगेगा, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस नहीं बैठ रहा हमारा। फेमा छोड़ दो, बाकी सारे चैप्टर्स का रिवीजन वीडियो देखो, साथ में मेरी बुक्स मंगवा लो, और जो बुक्स मंगवा करके, अच्छा बुक्स में और वीडियो में कोई डिस्क्रिपेंसी आई तो follow the book, because video एक डेढ़ साल पुरानी है, बुक्स अभी अभी बनी हुई है, तो फॉलो द बुक्स और उसके बेस पे आगे बढ़ जाओ। कोई डाउट्स नहीं लगाने, कोई दिमाग नहीं लगाने, जितना समझा वेरी गुड, जितना नहीं समझा जान दे भाई, देखेंगे। क्योंकि सर देखो पेपर सिक्स में भी पंद्रह मार्क्स का वेटेज है, पर है ओपन बुक, आने रिलेटिवली स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आप मैनेज कर लोगे, थोड़ा सा भरोसा रखोगे तो। पर आप लोगों ने वो दूसरा अप्रोच होना चाहिए। पर सर अगर आपको लगता है, देखो रिवीजन वीडियोस भी आपके 20 से 22 मिनट के, पर अगर आपको लगता है नहीं भाई मेरा रिदम नहीं बैठ रहा, मैं खो जा रहा हूँ, मेरा फ्लो टूट रहा है, ये सारी चीजें हो रही है, तो आप मेरा SPOM का लेक्चर्स देख सकते हो जो 23 मई से आए। पर मैं आप लोगों को नवंबर 23 वालों को बोलूँगा, नवंबर 24 वालों को बोलूँगा, give preference to the revision videos, but even more than that give preference to the ICAI lectures, ठीक है। अगर आप वो बच्चे, कुछ बच्चे होते हैं जिनको ना ऐसा होता है मेरे को क्लासेस चाहिए, जैसे मैं वो था कि मैंने इंटरनेशनल टैक्सेशन भी दिया था तो मैं कर सकता था 20-25 घंटे में, 40 घंटे में खुद से, पर मेरे को नहीं जमता, तो मैंने क्लास ली थी और मैं 100 घंटे तक सैटेलाइट में जाके बैठ के देखता था क्योंकि वो मेरा कंफर्ट जोन था। तो आप अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से डिसाइड करो और उस हिसाब से आगे बढ़ो, पर उसको मैनेज करो in the smartest way possible. देखो सर ये जो प्रॉब्लम है ना, ये सिर्फ आपके लिए नहीं, सारे बच्चों के लिए। The better you solve this problem, the forward you move as compare to other student. That is the whole fight. Her attempt में नए नए चैलेंजेस आते हैं, ये, ये विधि का विधान है, इसमें कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब उस चैलेंजेस को आप कितने स्मार्टली हैंडल करो रोने के अलावा, वो आप पे है, वो आपको एज देगा सर, और वो आपके रिजल्ट को भी इंपैक्ट करेगा। So manage set A set B accordingly. जो चीज मैंने सेट ए के लिए बोली, सेम चीज सेट बी के लिए अप्लाई होती है कि प्लीज आईसीएआई के लेक्चर्स देख करके उड़ा लो हो सके तो। अगर नहीं उड़ता रिवीजन वीडियोस नहीं होता तो आप लोगों को बैच ले लेनी चाहिए। जैसे मेरे को पता है सेट बी का I think अभी मार्केट में सिर्फ संकल्प कांसटिया सर ने लाया है, वो भी सर कह रहे थे, बात हुई थी मेरी तो कह रहे थे 60 आवर्स में खत्म कर लेंगे शायद, तो वो बैचेस भी आप रेफर कर सकते हो क्योंकि कॉस्टिंग मेरे को सर बता रहे थे रिलेटिवली इंप्रूवमेंट ज्यादा है उसमें। तो सर आप एक बार बैठ के सबसे पहले तो अपना प्लानर बनाओ, ज्यादा दिमाग मत लगाओ। सर मैं आपको एक बात बताऊँ क्या, आज के जमाने में जहाँ यूट्यूब का जमाना है, 100 लोगों के 100 ओपिनियन होते हैं, ना कोई सही ना कोई गलत। आपके रिजल्ट्स आपके डिसीजंस डिसाइड करेंगे। सुनो सबकी, करो खुद की। जो भी डिसीजन आपको लगता है आपके लिए सही है वो आप लोगों को पेपर पे बैठ के लिखना पड़ेगा। एक ही सवाल का 3 अलग-अलग जवाब देंगे बच्चे। पहला एक कैटेगरी ऑफ बच्चा होगा जो बोलेगा मैं सेट ए सेट बी लिखूँगा और मैं ग्रुप 1 लिखूँगा, ग्रुप 2 नहीं लिखूँगा। एक कैटेगरी ऑफ बच्चा होगा जो set B, set A set B लिखेगा और वो बोथ ग्रुप भी लिखेगा। एक कैटेगरी होगा जो सेट ए सेट बी सिर्फ इस बार लिखेगा, अटेम्प्ट डेफर कर लेगा 100 बहाने ढूंढ के। राजा एक बात बताऊँ क्या, ना करने के 100 बहाने, करने का सिर्फ एक, जल्द से जल्द सीए बनना है। अगर आप चाहो, अगर आप बहाने ढूंढो तो 200 बहाने मिल जाएँगे। Why you should not give this attempt, but it would not be right on your part, you are not doing justice to your own degree. तो प्लीज ये सारी बातों को ध्यान रखो। कुछ और आपके स्पेसिफिक, अच्छा SPOM के बुक के बारे में बहुत सारे क्वेरीज आ रहे हैं कि सर मेरे पास एडिशन 4 5 है, चल जाएगा क्या? राजा चला, चलाने को तो चल जाएगा, पर मेरे को ऐसा लगता है अगर एडिशन 4 5 है तो आप प्रेफर करो मेरी बुक ले लो, नहीं ले सकते आपको लग रहा है मैं मनी माइंडेडनेस से बोल रहा हूँ, कोई बात नहीं, आप आईसीएआई का मॉड्यूल ले लो, पर वो आईसीएआई के मॉड्यूल से भी ऊपर ऊपर पढ़ोगे ना तो क्या है, छोटी छोटी चीजें छूटेगी नहीं। एडिशन 5 तो भी मैं चला लेता, पर एडिशन 4 जो है ना वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है उस पर कैरी फॉरवर्ड करना, पर आप लोग करना चाहो तो not a problem, ठीक है, आप लोग कोशिश कर सकते हो। पर मेरे हिसाब से आप लोगों ने एडिशन 5, क्योंकि ये आपके पेपर 6 में भी काम आएगा राजा, ओपन बुक में अगर मान लो ऐसा होगा नहीं, ठीक है, ऐसा होगा नहीं, पर मान लो अगर ऐसा हुआ कि ओपन बुक में आप गए।
एक सेकेंड, हाँ, अगर मान लो ऐसा हुआ कि आप ओपन बुक में गए और आपने कोई क्वेश्चन ढूंढा और उसका आंसर आपको नहीं मिला, तो मोए मोए हो जाएगा यार। तो I don't think that is worth it, but I would say it is fine if you have edition 5। Edition 4 is not fine, definitely not fine, but edition 5 should be fine, ठीक है। चलो guys, I hope this video was helpful. अगर आपके कोई भी और क्वेश्चन है किसी भी तरह का और सजेशन है, कोई भी और आपको क्वेश्चन है तो प्लीज उसको कमेंट पे बता दो, I will get back to you. और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है मेरा, लाइक करके do let me know in the comment whether these videos are helpful for you, because your appreciation is my motivation and it will allow me to bring more such videos for you so that it will help you, right? I will keep coming up with more such videos, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। Until then take care, this is your CA buddy Shubham Singhal signing off, bye bye.